आपको सबसे पहले यहाँ पे लाइव प्रूफ दिखाने वाले हैं ताकि आपको भी पता चल सके कि हाँ ये नोटिफिकेशन आया हुआ है या नहीं। तो आपके फ़ोन में सिंपल सा कोई गूगल या क्रोम तो होगा ही, आप उसको ओपन कर लेना है आपको, चाहे गूगल हो या क्रोम। क्रोम को ओपन आप जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे ऊपर के साइड में आप इसे पहले हम रोटेट कर लेते हैं आपको, ताकि देखने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पे आपको सिंपल सा लिखना क्या है, सिंपल सा आपको लिखना है M E S dot G O V dot in. आपको सिंपल सा लिख के सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद थोड़ा सा वेट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरीके से कुछ इंटरफेस खुल के आ जाएगा दोस्तों। यानी कि कहने का मतलब यह है कि आपके सामने इंटरफेस खुल के आ चुका है। आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं हम आप सभी के लिए। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मिनिस्ट्री इंजीनियर सर्विस। कहने का मतलब ये है कि इस फॉर्म को कैसे फॉर्म को आवेदन करना है, लाइव प्रूफ भी आप सभी को इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। लाइव प्रूफ ताकि आपको भर्ती में आ, कोई प्रॉब्लम ना हो, यानी कि वीडियो को देखने में भी कोई प्रॉब्लम ना हो और भर्ती को आवेदन करने के लिए भी कोई प्रॉब्लम ना हो। तो आपको लाइव प्रूफ यहाँ पे दिखाया जा रहा है, जो अलग-अलग नोटिफिकेशन आप सभी के लिए निर्धारित किए गए थे उसको यहाँ पे निर्धारित यानी कि देखने को आपको मिल रहा होगा दोस्तों। तो इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कैसे करना होगा, कैसे फॉर्म को फिल करना होगा, वीडियो के साथ अगर आप लास्ट तक बने रहेगा तभी आपके सा, सारे क्वेश्चन के डाउट भी क्लियर हो पाएंगे। यहाँ पे दो सितंबर दो हज़ार चौबीस को एक नोटिफिकेशन एक, एक सितंबर दो हज़ार चौबीस को निर्धारित किया गया था और एक दो सितंबर दो हज़ार चौबीस को निर्धारित किया गया है। वो किस तारीख से फॉर्म फिल होने वाले हैं, टोटल कितने पोस्टों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं, ये भी आप सभी को इसी वीडियो में बताया जाएगा दोस्तों। तो किस प्रकार से फॉर्म को फिल करना है, कैसे फॉर्म को फिल कर पाएंगे, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, आपके डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगेंगे, सारी जानकारी आपको वो इसी वीडियो में दी जाएगी। आप अगर वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा तो आपको समझने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और हमको समझाने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों।
आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो इसलिए आप सभी के लिए एक और न्यू ट्रिक लेके आ चुका हूं दोस्तों। तो यहाँ पे आपको सिंपल सा ऑफिशियल वेबसाइट पर जो कि सबसे पहले आपके फ़ोन में गूगल या क्रोम तो होगा ही, वहाँ पे सर्च करना होगा आपको एम ई एस न्यू नोटिफिकेशन। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे the ministry engineer service M E S has related the दो हज़ार चौबीस। कहने का मतलब ये है कि रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो है आपका इकतालीस हज़ार आठ सौ बाईस पदों पर टोटल वैकेंसीज निकल के आ चुकी हैं। आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे हो किन किन पोस्टों पर निकल के आई हैं, ये भी आप सभी को बताया जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे आर्किटेक्चर के पदों पर भर्ती निकाली गई है, आर्किटेक्चर ग्रुप ए के पदों पर भर्ती निकाली गई है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। और यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे आपका जो दूसरा पोस्ट है वर्क स्टोर कीपर के पदों पर भर्ती निकाली गई है। यहाँ पे आपका थर्ड क्वेश्चन जो यानी कि थर्ड जो आपका होने वाला है पोस्ट, वो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे स्टोर वाशर के पदों पर भर्ती निकाली गई है। आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे। और यहाँ पे जो आपका चौथा पोस्ट होगा वो ड्रग्टमैन के पदों पर भर्ती निकाली गई है। उसके आगे आप देख पा रहे होंगे स्टोर कीपर के पदों पर भर्ती निकाली गई है। मल्टीटास्किंग यानी कि एमटीएस के पदों पर भर्ती और मेट के पदों पर भी भर्तियां आप सभी के लिए निकाली गई हैं। ऑफिशियल वेबसाइट का पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना होगा, यानी इस भर्ती का पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना होगा, कहां से पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे, ऑनलाइन कैसे करेंगे, इस भर्ती की लास्ट डेट क्या है, ये सब सारी जानकारी आप सभी को इसी वीडियो में दी जाएगी। स्टेप बाय स्टेप आपको कंप्लीट वीडियो देखनी पड़ेगी, तभी सारे क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे दोस्तों, नहीं तो डाउट भी क्लियर नहीं हो पाएंगे और आपको इस भर्ती में यानी कि आपको जो समझाया जा रहा है ये भी समझ में नहीं आने वाला है दोस्तों। तो आप सभी से उम्मीद करूंगा, आप सभी को ये बात ज़रूर बताऊंगा कि आप वीडियो को कंप्लीट देखिए ताकि स्टेप बाय स्टेप आपको सारी जानकारी मिल पाए। तो दोस्तों चलिए आगे बात कर लेते हैं।
आप सभी का जो नोटिस जारी किया गया उस पर आप सभी को लेके चलते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आप सभी को शॉर्ट में जानकारी दे दी जाए। सबसे पहले तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, जो कि सबसे पहले आपको बताया जाएगा, आप देख पा रहे होंगे जो कि MES यानी कि मिनिस्ट्री इंजीनियरिंग सर्विस के पदों पर आपकी जो भर्ती निकाली गई उसमें पोस्ट नेम के बारे में आपको बताया जाएगा। आर्किटेक्ट के पदों पर भर्ती निकाली गई है, स्टोर कीपर के पदों पर, सुपर वाशर, अलग अलग पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं, ये तो आपको पहले ही बता दिया गया है दोस्तों। तो यहाँ पे आइए बात कर ली जाए अप्लाई मोड के बारे में। तो एप्लीकेशन के जो मोड आपका होने वाला है अप्लाई करने के लिए, वो ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म को आवेदन करना होगा। वैकेंसी डिटेल्स आपको पहले ही बता चुके हैं, जो कि इकतालीस हज़ार आठ सौ बाईस पदों पर भर्ती निकाली गई है। ये अपने अंदर कम भर्तियाँ नहीं होती, बहुत भर्ती हैं दोस्तों। इकतालीस हज़ार आठ सौ बाईस पदों पर भर्ती जो आप सभी के लिए निकाली गई हैं। यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस यानी कि चयन प्रक्रिया के बारे में बात करेंगे तो रिटन एग्ज़ाम यानी कि लिखित परीक्षा होगी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यानी कि जो आपका डॉक्यूमेंट यानी कि दस्तावेज रहेगा उसका वेरिफिकेशन होगा दोस्तों। उसके बाद आप सभी को जो हो, उसके बाद आप सभी को दोस्तों ये आपको बता दिया जाए कि ज्वाइनिंग लेटर भी दिया जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आइए बात कर ली जाए एलिजिबिलिटी के बारे में। तो एलिजिबिलिटी जो आपकी होनी चाहिए वो सिंपल सिंपल जो एज है वो 18 से 40 वर्ष के बीच के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पे जो होने वाला है सिंपल और सिंपल 10वीं और 12वीं ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हों, यानी कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन में अगर आप 10वीं 12वीं ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हों तो फिर भी इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। आप दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो कि 10वीं 12वीं ग्रेजुएशन, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हों तो ही इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। आपके अलग अलग पोस्टों के हिसाब से आप 10वीं के पास भी कैंडिडेट हैं फिर भी उस पोस्ट के लिए आप आवेदन कर पाएंगे। जॉब लोकेशन, तो जॉब लोकेशन को आपको बता दिया जाए तो ऑल ओवर इन इंडिया, कहने का मतलब यह है कि इंडिया के किसी भी कोने में आपकी जॉब कहीं भी लग जाएगी। ऑफिशियल वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट तो आपको पहले ही बता दिया जो कि M E S dot G O V dot in है दोस्तों आपकी ऑफिशियल वेबसाइट। इस भर्ती का पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड करना होगा, तो दोस्तों पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए हम आप सभी को आगे बताएंगे कि पीडीएफ को डाउनलोड कैसे करते हैं। और यहाँ पे आइए बात कर दिया है इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए डेट जो फिक्स की गई थी, वो जो डेटें अभी फिक्स की गई हैं उसको वीडियो के लास्ट में आपको बताएंगे दोस्तों। यहाँ पे आइए सबसे पहले पोस्ट वाइज वैकेंसीज़ के बारे में बात कर ली जाए। आर्किटेक्ट के जो पदों पर भर्ती निकाली गई उसके लिए चौवालीस पोस्टें हैं दोस्तों। और यहाँ पे आप देख पा रहे हो बार रेक के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है, स्टोर ऑफिसर के पदों पर यहाँ पे उनके लिए 120 पदों पर। और यहाँ पे आप देख पा रहे हो सुपर वाशर स्टोर के, के पदों पर जो भर्ती निकाली गई वो पाँच सौ चौंतीस पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। और यहाँ पे दोस्तों आइए बात कर ली जाए जो यहाँ पे ड्रग मैन के पदों पर भर्ती निकाली गई वो नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे, वो नौ सौ चौवालीस पदों पर, स्टोर कीपर के यहाँ पे एक हज़ार छब्बीस पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। और यहाँ पे आपको आगे बता दिया जाए एम टी एस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ के पदों पर जो भर्ती निकाली गई वो ग्यारह हज़ार तीन सौ सोलह पदों पर, मेट के पदों पर यहाँ पे सत्ताईस हज़ार नौ सौ बीस पदों पर। कहने का मतलब ये है कि दोस्तों मेट के पदों पर जो भर्ती निकाली गई बहुत ही बढ़िया है आपकी, और इस फॉर्म को आप आवेदन कर पाएंगे। टोटल पोस्ट तो आपको पहले ही बता दिए, इकतालीस हज़ार आठ सौ बाईस पदों पर भर्ती निकाली गई है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में सबसे पहले आप सभी की एज लिमिट के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों। तो एज लिमिट यहाँ पे सबसे पहले आप सभी को जो बताने वाले हैं वो आप पोस्ट वाइज वैकेंसीज़ के बारे में भी आपको बताया जाएगा, जो कि नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे। आर्किटेक्चर, स्टोर ऑफिसर, सुपरवाइजर और यहाँ पर duct man, store keeper, multitasking staff, mate के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है उनमें मिनिमम एज जो है वो अठारह वर्ष है और मैक्सिमम एज जो है वो तीस वर्ष है दोस्तों। यहाँ पर आपको ये भी बताया जाएगा कि एज में आप सभी को जो छूट मिलने वाली है वो भी अलग-अलग कैटेगरी वालों को छूट भी मिली मिलेगी दोस्तों। यहाँ पे आपको बताया जाएगा जो S C S T candidate के, जो एस सी एस टी से कैंडिडेट बिलोंग करते हैं उनके लिए पाँच वर्ष का छूट और ओ बी सी के कैंडिडेट जो हैं उनके लिए तीन वर्ष का छूट दिया जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे जो एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं, जो एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं एक्स सर्विसमैन हैं उनके लिए भी पद यहाँ पे भर्तियाँ निकाली गई हैं और वो जो भर्तियाँ निकाली गई हैं उनके लिए यानी कि जो एक्स सर्विसमैन है उनके लिए दस वर्ष का छूट दिया जाएगा दोस्तों। ओबीसी कैंडिडेट हैं जो एक्स सर्विसमैन के उनके लिए सात वर्ष का छूट दिया जाएगा दोस्तों। आइए एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर ली जाए। एम ई एस आर्मी भर्ती की एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे, आपको पहले ही बता दिया कि सिंपल और सिंपल दसवीं की पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। ग्रेजुएशन भी कंप्लीट किए हो तो भी इस फॉर्म को आप आवेदन कर पाएंगे, वो भी अलग-अलग पोस्टों पर। यहाँ पे आइए दोस्तों बात कर ली जाए कि ये जो फॉर्म निकाला गया है इसको अप्लाई कैसे करेंगे। तो अप्लाई करने के लिए आपको बता दिया जाए कि दोस्तों जो अप्लाई करना होगा आपको पता है, जो कि ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म को आपको आवेदन करना होगा। यहाँ पे आइए बात कर ली जाए एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। कहने का मतलब ये है कि army MES application fees 2024 यानी कि एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में आपको बताया जाएगा।
तो आप देख पा रहे होंगे जो जनरल कैंडिडेट हैं, यानी कि जो जनरल के कैंडिडेट हैं, उनके लिए जो यहाँ पे फीसें निर्धारित की गई हैं वो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सौ रुपये लगेंगे, सिंपल और सिंपल सौ रुपये। एस सी एस टी के कैंडिडेट हैं, S C S T, P W D, E S M के पदों पर यानी कि कैटेगरी से कैंडिडेट जो बिलोंग करते हैं उनके लिए फ़ीस बिल्कुल फ्री है दोस्तों। अभी तक फ़ीसें निर्धारित नहीं की गई हैं, अभी फ़ीस बिल्कुल फ्री है। कितने तारीख से फॉर्म को फिल करना होगा ये भी आप सभी को वीडियो के आगे बताने वाले हैं। वीडियो के साथ आप लास्ट तक बनी रहिएगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट भी आप सभी के क्लियर हो पाएंगे। इंडियन army MES भर्ती की सिलेक्शन प्रोसेस यानी कि चयन प्रक्रिया के बारे में आपको बताया जाएगा। तो चयन प्रक्रिया जो आपकी होगी, रिटन एग्जाम यानी कि लिखित परीक्षा होगी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, लास्ट में आप सभी को फाइनल मेरिट भी बना के दी जाएगी। फाइनल मेरिट का मतलब आप सभी को ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा। इंडियन आर्मी यानी कि MES जो कि जो भर्ती निकाली गई है, एग्जाम पैटर्न के बारे में यहाँ पे आप सभी को बताने वाले हैं। तो एग्जाम पैटर्न जो आपका निर्धारित किया गया है उसी के बारे में आप सभी को बताया जाएगा। सब्जेक्ट और मार्क जो आपके दिए गए हैं और टाइमिंग जो आपकी दी गई है उसके बारे में आपको बताया जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको बता दिया जाएगा कि आप नोटिफिकेशन को चेक कर पा रहे हो, रिटन एग्जाम होगा दोस्तों। आप नोटिफिकेशन को सबसे पहले यहाँ पे आपको रिटन एग्जाम यानी कि लिखित परीक्षा के बारे में आपको बता दिया गया है। यहाँ पे सब्जेक्ट और नंबर आपके क्वेश्चन और यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स और यहाँ पे टाइमिंग जो है आपकी दी गई है। तो सब्जेक्ट यहाँ पे जो आपके होने वाले हैं रीजनिंग के होंगे, जनरल इंग्लिश और यहाँ पे आप देख पा रहे हो न्यूमेरिकल के जो न्यूमेरिकल आपका होगा और यहाँ पे स्पेशलिस्ट है, स्पेशलिस्ट है दोस्तों। टोटल हर सब्जेक्ट के आप देख पा रहे होंगे हर सब्जेक्ट के 25 मार्क्स दिए जाएंगे। हर 25 क्वेश्चन के भी हर 25 मार्क्स हैं दोस्तों, आप चेक कर पा रहे होंगे। हर पच्चीस क्वेश्चन, हर सब्जेक्ट के 25 क्वेश्चन होंगे, 25 क्वेश्चन के 25 मार्क्स भी आपको दिए जाएंगे। टोटल आपको दो घंटे चालीस मिनट का टाइम दिया जाएगा दोस्तों। दो घंटे चालीस, दो घंटे का यानी कि आपका एग्ज़ाम होगा। जो यहाँ पे आप देख पा रहे हो स्पेशलिस्ट का जो यहाँ पे पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन है उसके लिए आपको साठ मार्क्स दिए जाएंगे दोस्तों। आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे। टोटल जो आपका होगा क्वेश्चन जो आपके टोटल होंगे हंड्रेड होंगे। हंड्रेड क्वेश्चन के एक सौ पच्चीस मार्क्स आपको दिए जाएंगे। टाइमिंग जो आपकी होने वाली है एक सौ बीस मिनट, यानी कि कहने का मतलब ये है कि दो घंटे चालीस मिनट का यहाँ पे आपको टाइम दिया जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आइए आगे बात कर ली जाए MES भर्ती की सिलेबस के बारे में, तो आपको बता ही दिया कि सिलेबस क्या होने वाला है। तो सिलेबस वही है आपका दोस्तों जो कि जनरल यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे रीजनिंग आपका होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको बताएं, आपको बताएंगे, आप देख पा रहे होंगे जनरल इंग्लिश होगा आपका। उसके बाद आगे आपको बता दिया जाए न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड होगा दोस्तों। आप नोटिफिकेशन को भी बिना किसी प्रॉब्लम के चेक कर पाएंगे। कहाँ से नोटिफिकेशन को चेक करना होगा वो भी आप सभी को बताएंगे। जनरल अवेयरनेस यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दोस्तों। उसके बाद आगे भी आपको बताया जाएगा कि इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए एग्जाम सेंटर, एग्जाम सेंटर के बारे में आपको बताया जाएगा। Indian army MES exam centre 2024।
तो यानी कि एग्ज़ाम सेंटर आपका कहाँ होगा तो ये भी आप सभी को बताया जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एम ई एस, यानी कि कहने का मतलब ये है कि एग्ज़ाम सेंटर भर्ती की एग्ज़ाम सेंटर कहाँ होगा, कोलकाता, जयपुर, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पुणे। इसी प्रकार से आगे भी आप सभी को बताया जाएगा। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन को आप चेक कर पा रहे होंगे दोस्तों। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सिकंदराबाद, पुणे, चेन्नई, यहाँ पे आप इसी प्रकार से अलग-अलग जगह यहाँ पे देख पा रहे होंगे, नागपुर, गांधीनगर, इसी प्रकार से आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पाएंगे दोस्तों। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे बरेली, दिल्ली, लखनऊ, यहाँ पे आप नोटिफिकेशन को चेक कर पा रहे होंगे। कोची, रांची, भोपाल, अलग-अलग जगहों पे आपकी एग्ज़ाम देने होंगे, जहाँ पे आप अलग-अलग भर्तियों के मुताबिक जहाँ पे आप आपका एग्ज़ाम इस तरीके से होगा दोस्तों कि यहाँ पे आपको बताया जाएगा कि आपके जो स्टेट लेवल होंगे, स्टेट लेवल आपकी आपका क्या स्टेट होने वाला है, जो भी आपका स्टेट होगा आपका एक स्टेट लेवल होगा दोस्तों, राज्य लेवल नहीं होगा। कि कहने का मतलब ये है कि आपके कहीं भी चला जाएगा एग्ज़ाम, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, आपके सीधा स्टेट लेवल आपका एग्ज़ाम होगा, आपको परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है। एडमिट कार्ड के बारे में आइए बात कर ली जाए तो दोस्तों एडमिट कार्ड की अभी तक जानकारी के बारे में आपको बताया जाएगा। तो एडमिट कार्ड की जो जानकारी है वो आप सभी को बता दिया जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट से नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर पाएंगे, वहीं से भी ले पाएंगे, नहीं तो आपको कहाँ से लेना होगा ये भी आप सभी को वीडियो के लास्ट में बताने वाले हैं। आंसर की तो आपको पहले ही पता चल गया है, रिजल्ट के बारे में तो अभी जब एग्ज़ाम ही नहीं फिक्स किया गया है तो रिजल्ट क्या आपको बताएं। तो आइए यहाँ पे बात कर ली जाए army MES recruitment 2024 salary के बारे में। आपको सैलरी कितना दी जाएगी इसके बारे में भी आपको बताया जाएगा दोस्तों। टेंशन बिल्कुल आपको भी नहीं लेना होगा, बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेना है, सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। यहाँ पे आप नोटिफिकेशन चेक कर पा रहे होंगे पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये जो आपकी शुरुआती वेतन होगी पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये होगी। और यहाँ पे आपको बताया जाएगा सातवें लेवल के आधार पर आपकी जो पेमेंट दी जाएगी, सबसे पहली आपकी सैलरी होगी पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये। सातवें वेतन के आधार पर जब आपकी सैलरी बढ़ाई जाएगी तो आपको यहाँ पे बता दिया जाए एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी भी आप सभी को दी जाएगी दोस्तों। और यहाँ पे आपको बता दिया जाए छप्पन हज़ार एक सौ रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी आपकी दी जाएगी। छठवें वेतन के आधार पर बढ़ाई जाएगी जो अलग अलग पोस्टों के लिए है वो एक हज़ार, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एक हज़ार सॉरी एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी आपको दी जाएगी दोस्तों। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद ही आएगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर जो नए कैंडिडेट है चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लें। दोस्तों इस भर्ती की शुरुआती डेट होने वाली है वो अक्टूबर 2024 से शुरू होने वाली है दोस्तों। और यहाँ पे आप सभी को बता दिया जाए कि जो यहाँ पे नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है आप लाइव प्रूफ भी यहाँ पे देख पा रहे होंगे। लाइव प्रूफ सबसे पहले आपको दिखाया जाएगा, आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पाएंगे दोस्तों, यहीं से आप डाउनलोड भी कर पाएंगे, फॉर्म को भी फिल कर पाएंगे बिना किसी प्रॉब्लम के। यहाँ पे लॉगिन करने के लिए सिंपल सा आपको लॉगिन पे क्लिक करना है, लॉगिन हो जाना है। उसके बाद यहाँ से फॉर्म को भी आप अप्लाई यानी कि आवेदन आप कर पाए होंगे। डिपार्टमेंट लॉगिन पे भी क्लिक करके आप लॉगिन हो पाएंगे दोस्तों। आशा करता हूँ वीडियो आप सभी को पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर जो भी नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को जरूर दबा लें।
जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए और जहाँ कहीं भी इस भर्ती में कुछ भी ना समझ में आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके ज़रूर बताएंगे दोस्तों। और आप सभी को एक ज़रूरी बात बता दें कि अपने राज्य और ज़िले से कोई भी नया नोटिफिकेशन, कोई नया नोटिफिकेशन या कोई नई भर्ती प्राप्त करना चाहते हैं, आपके राज्य और ज़िले से कोई भी नया नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि जो आपके लायक आपके राज्य से और के ज़िले से जो भर्ती निकल के आएगी तो वो आप सभी को वीडियो के माध्यम से आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।